हेलो गाइस, लास्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इससे हम अपनी लास्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। लूजी जो डिंग को अपनी तरफ खींचने के बाद उसे किस कर लेता है। ये दोनों किस करने के बाद जैसे साइड में देखते हैं तो कुछ लड़कियां इनकी पिक्स बना रही थी और कह रही होती है कि कितना क्यूट कपल है। तो डिंग भी उन्हें देखने के बाद ऐसा कुछ भी नहीं कहती जिससे उन्हें बुरा लगे, बल्कि कहती है कि आप लोग अभी इन पिक्स को पोस्ट ना करना, हम खुद ही ये सब लोगों को बताने वाले हैं। ये कहकर लूजी को साथ लेकर चली जाती। लूजी भी शौक होता है कि क्या मतलब ये अनाउंस करने वाली है। और वैसे स्टूडियो में आने के बाद अपने मोबाइल को सामने रखती है और लाइव स्ट्रीम करने लगती है। इससे पहले ल्यूजी को तैयार करती है कि मुझे ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती जिस तरह एक्टर्स अपने रिलेशनशिप को छुपाते हैं। मैं तो सबको ऑफिशियली बताना चाहती हूँ जिसकी वजह से लोग मुझे बुरा भी नहीं समझेंगे और ब्लेसिंग्स देंगे। पर ल्यूजी कहता है कि अगर तुम ऐसा करती हो तो तुम्हारे फैंस भी तुम्हें छोड़ सकते। तो कहती है कि मुझे फैंस की परवाह नहीं है, बल्कि मैं सबको अपना प्यार दिखाना चाहती हूँ। ये कहकर अपनी लाइव स्ट्रीम स्टार्ट कर देती है और सभी लोगों को बता देती है कि जो साथ में मेरे लड़का बैठा है ये कोई और नहीं बल्कि मेरा बॉयफ्रेंड है और मुझे पता है कि आप लोग मुझे डिमोटिवेट नहीं करोगे, बल्कि बहुत ही अच्छी अच्छी दुआएं और अच्छा सोचोगे हमारे लिए। और ये खुशी मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करना चाहती थी और सभी लोगों को बता रही होती कि मुझे पता है कि इसको फर्स्ट टाइम देखते मुझसे प्यार हो गया था, पर ये बात मानने के लिए तैयार ही नहीं है। और ल्यूजी के साइड का वही वाला सीन दिखाया जाता है जहाँ पर उसने डिंग को फर्स्ट टाइम देखा तो देखते साथ ही ये उसे देखते का देखता रह गया था। इधर डिंग के मॉम डैड भी दिखाए जाते हैं जिन्होंने उनकी लाइफ स्टोरी देख ली थी और उसके डैड तो गुस्सा हो गए थे कि ल्यूजी का पहले कोई ना कोई मतलब जरूर होगा और अपना वेपन लेने के लिए पहुंच जाते हैं। जबकि डिंग की मॉम तो उसके लिए बहुत खुश होती है कि ल्यूजी बहुत ही अच्छा लड़का। इधर हमें हाउ दिखाया जाता है जो योहान की शॉप पर होता है। वहाँ पर आने के बाद चीजें ट्राई कर रहा होता है, पर योहान तो उसे देख रही होती है और कह रही होती है कि क्या तुम डिंग के रिलेशनशिप में आने की वजह से गुस्सा नहीं हो? तो कहता है कि मैं गुस्सा क्यों करूंगा, मैं उसको हमेशा अपनी सिस्टर की तरह देखता था और बस मुझे ये हो रहा है कि जो लड़की मेरे साथ खेला करती थी वो आज इतनी बड़ी हो गई है कि वो भी किसी को डेट कर रही है। बाकी मैं कभी भी उस पर गुस्सा नहीं होता, मैं तो बस उसके भाई से और वो भी अपने भाई से डरा करती थी और हर चीज आकर मुझे बताया करती थी जो वो अपने भाई को नहीं बता पाती थी। ये बात सुनकर योहान कहने लगती है कि अगर तुम इतने अच्छे भाई थे तो फिर तो अच्छी बात है कि तुमने उसको कभी भी हर्ट नहीं किया। ये कहकर अपनी जैकेट वापस ले लेती तो वो भी इससे डिस्काउंट मांग रहा होता है कि ये काफी अच्छी फिट आई थी मुझ पर, पर वो भी कहती है कि एक भी पैसे का डिस्काउंट नहीं दूंगी। और इधर यो दिखाया जाता है जो कैट के साथ खेल रहा होता है तो उसके पास आकर शिन भी बैठ जाती है। शिन को इस तरह देखते देख कर पूछ लेता है कि क्या हुआ, तो वो आगे से इसको कहते हैं कि मुझे टिंग की कॉल आई थी, उसे लग रहा है कि मेरा भाई मुझ पर गुस्सा होगा, तो क्या तुम टिंग के रिलेशनशिप में आने की वजह से गुस्सा नहीं हो? तो कहता है कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, ल्यूजी बहुत ही अच्छा लड़का है और वो उसके लिए ठीक भी है, तो मैं उस पर गुस्सा क्यों करूंगा। अगर मैं गुस्सा होता तो मैं उसको अनाउंस करने देता, बल्कि उसने अनाउंस किया बहुत अच्छी बात है, इस तरह छुपा कर रखने से कोई भी फायदा नहीं होना था, बल्कि लोगों ने इनको ही बुरा समझना था। अब शिन भी उसे कहती है कि मैं सोने वाली हूँ, तो वो भी उसे कहता है कि इतनी जल्दी क्यों सोने वाली हो, अभी तो मैंने तुमसे बातें भी नहीं की। पर शिन कहती है कि देखो मुझे सोना होगा, मुझे बहुत नींद आ रही है। पर यू भी आगे से उसको ब्लाइंड फोल्ड करने के बाद एक जगह पर ले जाता है जहाँ पर वो उसे प्रपोज करने वाला था शादी के लिए। पर वहाँ पर पहुँचने के बाद शिन तो उस जगह को देखकर काफी खुश हो रही होती क्योंकि वो बहुत ही अच्छा सरप्राइज था। अब यू भी उसको ऊपर लेकर जाने के बाद फायर वर्क्स दिखाने लगता है, जहाँ पर फायर वर्क्स में उसके लिए मैरी में भी लिखा हुआ था। ये देखते साथ ही शिन यू को बुलाने लगती है, पर यू तो उसके लिए रिंग लेकर नीचे बैठा हुआ था और कहता है कि क्या शिन तुम मुझसे शादी करोगी। ये देखकर तो शिन शॉक भी होती है और स्माइल भी करी होती है और उसे कह देती है कि हाँ। यू भी उसको रिंग पहनाने के बाद उसे किस कर लेता है। और वैसे हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि शिन के मॉम डैड को भी यू ने बुलाया हुआ था। यू के अपने मॉम डैड भी उनके सामने बैठे हुए थे, जहाँ पर यू शिन के मॉम डैड को दो फाइल्स दे रहा होता है, दोनों को एक एक। अब शिन को भी पता नहीं होता कि इन फाइल्स के अंदर क्या लिखा हुआ है और ये यू इनसे क्या कहना चाहता है, तो वो भी जल्दी से अपने डैड से देखकर फाइल को पढ़ने लगती है तो उसे पता लगता है कि यू ने हर चीज इसके नाम कर दी थी। अगर यू चीट करता है तो शिन आराम से ब्रेकअप कर सकती है और उसके बाद इससे एक भी पैसा नहीं वापस लिया जाएगा। ये बात पढ़ने के बाद तो शिन भी शौक होते हैं और उसके पेरेंट्स भी शौक होते हैं कि यहाँ पर ये क्या चल रहा है। पर यू के मॉम डैड कहते हैं कि हमें यूकी की बात बिल्कुल भी बुरी नहीं लगी, यूकी ये अपनी कंपनी है तो वो जो कुछ चाहे वो कर सकता है, हम इसमें इंटरफेयर नहीं करेंगे। और देखिए हमारा बेटा कितना सिंसियर है, वो अपनी हर चीज देने के लिए तैयार है क्योंकि उसे पता है कि वो कभी भी चीट नहीं करेगा आपकी बेटी पर और आपकी बेटी का पूरा ख्याल रखेगा। ये सुनने के बाद तो शिन काफी इमोशनल हो जाते हैं और यू के पास चले जाते हैं। बाकी उसके मॉम डैड ने भी यू को एक्सेप्ट कर लिया था और अब इनकी शादी की बातें चल रही होती है। यू की मॉम कहती है कि इनकी समर में शादी हो जाएगी, उस टाइम तक हम अच्छे से तैयारी वगैरह कर लेते हैं। और यू ने तो उन्हें ये तक कह दिया था कि मुझे आपसे कुछ भी नहीं चाहिए, आप जो भी अपनी बेटी को देना चाहते हो वो भी नहीं चाहिए क्योंकि मैं आपकी बेटी को हर चीज देने के लिए तैयार हूँ। अब साथ में बैठ कर इनका खाना तो चल ही रहा होता है, पर इनके बचपन की बातें भी वहाँ पर स्टार्ट हो जाती है। यू की काफी अच्छी बातें होती है चाइल्डहुड की, पर शिन की जो बातें होती हैं वो थोड़ी और टाइप की होती है क्योंकि कोई भी बच्चा जब उसे बुली करता था तो वो भी उसके नाम का टैटू बनवाने के बाद उससे जाकर बदला लेती होती थी ताकि वो एक गैंगस्टर लगे। अब शिन तो अपना मुंह नीचे कर लेती इन बातों की वजह से। तो यू भी ये सब देखकर उसके फेस पे पहले हाथ लगाते तो यू की मॉम देखकर शिन की मॉम को भी दिखाने लगती है कि देखो ये क्या चल रहा है। तो ये उनसे पूछने लगता है कि क्या हम बाहर जा सकते हैं बात करने के लिए, तो वो लोग भी उन्हें जाने की परमिशन दे देते हैं कि जाओ जाओ हम भी अपनी अपनी बातें करेंगे। ये बात सुनकर यू शिन को बाहर ले जाता है। शिन बाहर जाने के बाद उसे कहने लगती है कि तुमने पेरेंट्स के सामने मेरे फेस पर हाथ क्यों लगाया, इतने चिपकू क्यों बन रहे थे। तो वो कहता है कि तुम्हारी चिक्स ऐसे रेड हो गई थी जैसे एक एप्पल हो, तो मुझे लगा तुम्हें फीवर हुआ होगा, तो मैंने तुम्हें हाथ लगाकर चेक किया पर पता लगा कि तुम काफी एम्बेरस हो रही हो, इसीलिए मैं तुम्हें बाहर ले आया। तो शी कहती है कि हाँ मेरे बचपन की यादें तुम्हारी तरह नहीं है ना, तुम तो तब भी काफी इंटेलिजेंट थे। तो यू भी उसको गैंगस्टर वाली बात से तंग करने लगता है। तो यहाँ पर इन दोनों के फिर से लवी डबी वाली बातें स्टार्ट हो जाती है और शिन तो उससे पॉकेट मनी के बारे में भी बात करने लगती है कि स्लैब्स शादी के बाद कितनी पॉकेट मनी लेते हैं, वो पाँच हजार लेते हैं तो छह हजार क्या ठीक रहेगा। यू तो खड़े होकर बस उसकी बातों को सुन रहा होता है। शिन बातें करते हुए आगे चली जाती है। जैसे वो मुड़कर उसे देखती है तो कहने लगती है कि चलो ठीक है ना, सिक्स थाउजेंड ही तो मांगा है। ये सुनकर वह कहता है कि पैसे देने की बात नहीं है, मैंने तो तुम्हें अपनी पूरी लाइफ दे दिया तो पैसों की क्या बात है, वो भी तुम्हें मिल जाएंगे। ये कहकर उसे हग कर लेता है। और वैसे नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि दोनों अपना मैरिज सर्टिफिकेट लेने के लिए जाने लगता है, पर उससे पहले हर चीज को कंफर्म कर रहे होते कि क्या तुमने ये चीज ले ली या नहीं ले ली। यूँ तो उसे किस करने के लिए उसके क्लोज आ रहा होता है, पर शिन उसे किस नहीं करने देती, बस अपनी फिंगर से उसकी किस ले लेती है और दिखाने लगती है कि हमारी ये पिक कैसी आई है। तो वो भी पिक देखने के बाद दोबारा से उसे किस करने लगता है तो शिन उसे फिर से किस नहीं करने देती। अब यू भी कहता है कि अच्छा कोई शर्मा रहा है। और फिर दोनों अपना मैरिज सर्टिफिकेट लेने के बाद बीच साइड पर आ जाते हैं, जहाँ पर शिन तो मैरिज सर्टिफिकेट की पिक बनाकर पोस्ट करने वाली होती है, पर यू उसको अंदर वाली पिक बनाने को बोलता है जिसमें दोनों की पिक।
पिक होती है और कहता है कि इसको पोस्ट करना ताकि तुम्हारे बॉयफ्रेंड की पिक तो हो जो पहले नहीं थी। तो शिन कहती कि क्या अभी भी तुम्हें वो पोस्ट याद है? तो वो भी आगे से कहता है कि हाँ। अब शिन भी वही वाली पिक लेने के बाद अपने अकाउंट पर पोस्ट कर देती। सभी लोग उसको कॉन्ग्रेचुलेशन कह रहे होते हैं, कहते हैं कि तुम्हारी तो शादी होगी, मुझे तो अभी तक कोई बॉयफ्रेंड भी नहीं मिला। अब यू भी उसी पोस्ट को अपने अकाउंट में भी शेयर कर देता है। अब शिन उसे पूछी होती है कि क्या मैं अपने वीबो वाले अकाउंट पर भी पोस्ट कर सकती हूँ? तो वह कहता है कि हाँ क्यों नहीं। ये बात सुनकर वो भी उस अकाउंट पर भी एक पोस्ट कर देती कि मेरी शादी हो गई। अब उसी पोस्ट को यू भी अपने अकाउंट से शेयर कर देता है। तो शीन आगे से कहने लगती कि इसका मतलब अब तो हम टर्निंग पर जाने वाले हैं ना। यो कहता है कि हाँ चले जाएंगे तो क्या होगा। ये कहकर शीन को किस कर लेता है। अब यो दिखाया जाता है जिसने अपनी सिस्टर को अपने ऑफिस में बुलाया होता है, उसे पूछा होता है कि पहले तो मुझे पॉइंट्स का मतलब बताओ। तो वो भी उसको सब पॉइंट्स का मतलब बता देती है और कहते हैं कि ये बात मुझे हाओ ने बताई थी। तो वह कहता है कि तुम्हें ये बात हाओ ने बताई थी। ये कहकर उसको अपने पास बुलाकर उसके सर पर मारते हुए कहता है कि उसने तुमसे झूठ बोला और तुम भी उसके सामने डम बन गई, अब तुम्हें एक भी पैसा मुझसे नहीं मिलेगा। ये कहकर वो चला जाता है, पर डिंग तो बेचारी पीछे से कहती रह जाती कि ये क्या बात हुई। अब यूं जैसे घर पर पहुंचता है तो आगे से शीन आकर उसे बताती है कि मैंने खाना बना लिया है, चलो फ्रेश होकर आ जाओ खाना खाते हैं। पर यूं तो उसको अपनी तरफ खींचने के बाद उसके क्लोज हो रहा होता है। तो शीन कहती है कि तुम क्या करना चाहते हो। पर यूं तो अपनी शर्ट को भी खो रहा होता है, कहने लगता है कि मैं अपने पॉइंट्स को पूरा करना चाहता हूँ, मुझे डिंग से पता लग गया और तुम्हें एक बात बताऊँ, वो पॉइंट्स मैंने नहीं बनाए थे बल्कि हाँ ने अपने पास से बना लिए और उन पॉइंट्स का कोई भी मतलब नहीं है। तो वह कहती है कि पॉइंट्स का मतलब तो है, वरना तुम इस तरह मेरे सामने ना होते। तो ये बात सुनते ही यू भी अपने पॉइंट्स को पूरा करने लगता है। उसको किस करने के बाद इनका Romance स्टार्ट हो जाता है। अब नेक्स्ट डे दिखाया जाता है कि शिन जब कंपनी में आती है तो उसकी एक्स कोलीग उसको एक कार्ड देने लगती है, जिस कार्ड को देख के वो पूछने लगती है कि ये क्या कार्ड है, ये तो पहले नहीं हुआ करता था। तो वो बताती है कि ये कार्ड अभी आया है और सबसे पहला कार्ड तुम्हें मिल रहा है। तो पीछे से उसकी फ्रेंड आकर कहती है कि पहला नहीं बल्कि पहला और लास्ट यही कार्ड है, क्योंकि ये स्पेशल आपके लिए और आपके लिए यही मिस्टर टैंग ने बनवाया है। अब वो सब उसे मिसेस टैंग कह रहे होते तो ये भी काफी शर्मा रही होती है अपनी दोस्त के साथ। जैसे आगे जाती है तो सभी कोलीग्स इसको कॉन्ग्रेचुलेशन कर रहे होते हैं और मिसेस टैंग भी कह रहे होते हैं। तो ये सुनकर वो कहती है कि अगर तुम लोग मुझे मिसेस टैंग कह रहे हो तो आज तुम लोगों का खाना मेरी तरफ से। ये सुनते साथ ही सभी लोग खुश हो जाते हैं। अब अपने सब दोस्तों को यू और शिन ने अपने घर पर बुलाया हुआ था, वो सभी आकर बैठे होते हैं इनके घर पर और डिंग भी अपने लूजी के साथ होती है। ये सब देखने के बाद हाँ कहने लगता है कि हम सिंगल्स का भी कुछ सोचो ना, तुम लोग तो अपना कपल बनाकर बैठे हुए हो। पर सभी लोग डिंग और लूजी के कपल के बारे में बात कर रहे होते तो यू कहता है कि यहाँ पर तुम लोग मेरे घर पर आए हो, मेरे बारे में बात करो, ये लूजी और डिंग के बारे में क्यों बात कर रहे हो। तो शीन आगे से कहने लगती है कि क्या तुम अपने ब्रदर इन लॉ से जेलस हो रहे हो। और वो कहता है कि ये अभी मेरा ब्रदर इन लॉ नहीं बना क्योंकि ये अभी जाकर मॉम डैड से नहीं मिला। तो डिंग कहने लगती है कि आप दोनों काफी टाइम से दोस्त हो ना, मुझे जहाँ तक पता है आप तो लूजी से कुछ महीने छोटे भी हो और दोनों कॉलेज लाइफ में एक दूसरे के साथ थे, अगर दोस्त हो तो भाई भी हुए, इसका मतलब मैं आपकी सिस्टर इन लॉ बनी ना। ये सुनते साथ ही कहने लगता है कि तुम तो अभी से लूजी की साइड लेने लगी हो, तुम्हारा आगे क्या होगा। तो इनकी बातों को सुनने के बाद हान भी जाके खड़े होकर इन दोनों को कॉन्ग्रेचुलेशन कहने लगता है। फिर कहता है कि चलो इनके प्रपोजल की वीडियो देखते हैं। और वो वीडियो कोई और नहीं होती बल्कि वही वाली वीडियो होती है जहाँ पर यू उस रिंग को ढूंढ रहा होता है जो यू को बाहर भेजने के बाद उसे नहीं मिल रही थी और इसकी स्टोरी के बारे में भी बताता है, जबकि ल्यूजी को तो स्टोरी के बारे में पहले से पता था। और कहने लगता है कि मैं इस प्रपोजल को तो फेलियर कहूंगा। सभी लोग इस वीडियो को देखते हुए हंस रहे होते हैं कि किस तरह यू उस रिंग को ढूंढ रहा होता है जो शिन को वो देने वाला था। उस वीडियो के बाद सभी लोग यहीं पर बैठकर ड्रिंक करने लगते हैं, पर यो किसी को भी अपने घर पर नहीं रहने देता। सभी को कहता है कि रात हो गई, चलो चलो अपने घर पर। अब उन सबको वहाँ से जाना पड़ता है। उनके जाने के बाद यो भी शिन को रोक लेता है और शिन उसे कहने लगती है कि तुमने उन सबको क्यों निकाल दी, अभी तो दस बजे थे सिर्फ। तो वह कहता है कि क्योंकि मुझसे वेट नहीं हो रहा था। ये कहकर शिन को उठा लेता है, उसे किस करने के बाद वहाँ से ले जाता है। और टिंग और लूजी तो दोनों साथ में जा रहे होते। लूजी से कह रहा होता है कि शादी के बाद इंसान बदल जाता है। टिंग कहती कि क्या मतलब, तो वो बताने लगता है कि क्या क्या चेंजिंग आती है। तो टिंग कहती है कि क्या इसमें मेरी गलती है, तो वो कहता है कि बिल्कुल भी नहीं। तो टिंग पूछती है कि क्या तुम शादी करना चाहते हो, वो कहता है कि जब तुम रेडी होगी। तो टिंग के बात सुनने के बाद उसे किस करते हो और किस के बाद उसे thanks भी कहती है। तो लूजी पूछता है कि thanks किस बात पर, तो टिंग कहती है कि तुमने मुझे उस करियर में चूज किया जिसमें मैं जाना चाहती थी और तुम मेरी लाइफ में आए। इस बात के बाद दोनों एक दूसरे को हग कर लेते हैं। और इधर हमें युहाओ और हान दिखाई जाते तो दोनों साथ में कंपनी में आ रहे होते हैं, पर जैसे वो कंपनी में पहुंचते हैं तो लाइट चली जाती है। ये देखकर यूहान तो कहते है कि चलो मैं वापस चलती हूँ, पर हान कहता है कि तुम्हें वापस जाने की क्या जरूरत है और उसको ड्रिंक करने के लिए अपने ऑफिस में ले आता है। दोनों साथ में ड्रिंक तो कर रहे होते हैं और हान उससे पूछा होता है कि क्या तुम कभी किसी के साथ ड्रिंक करती हो, तो वह कहती है कि इंपॉर्टेंट पर्सन के साथ करती हूँ। ये कहने के बाद कहती है कि तुम्हारे साथ भी ट्राई कर सकती हूँ। हान तो उसकी इस बात से बिल्कुल शौक होता है। इतने में यूहान उसे कह देती कि मजाक कर रही थी। तो कहते कि क्या सच में, फिर भी दोनों एक दूसरे के क्लोज आ जाते हैं और फ्यूचर में ये दोनों भी कपल बनने वाले थे। और हमें शिन दिखाई जाती जिसने ब्राइडल ड्रेस पहन लिया था और यो तो उसको देखते का देखता रह जाता है। और दोनों एक दूसरे के साथ थोड़ी बहुत बातें करते हैं और एक दूसरे को मिरर में देखने के बाद बात कर रहे होते हैं कि मैं तुम्हें कैसी लग रही हूँ, तो वो कहते हैं कि प्यारी लग रही हो। तो शिन कहती है कि ड्रेस को कह रहे हो ना कि वो मुझ पर अच्छा लग रहा है, तो कहता है कि जिसने ड्रेस पहना हुआ है वो उससे भी ज्यादा प्यारी लग रही है। तो यो कहता है कि तुम्हें पता है कि मैं इस टाइम पर क्या सोच रहा हूँ कि अगर हम एक दूसरे को ना मिले होते या तुम मेरे लिए चार साल वेट ना करती तो आज हम यहाँ तक ना होते। तो कहती है कि अगर मैं चार साल तुम्हारा वेट ना भी करती तो फिर भी हम एक दूसरे के लिए बने थे, कहीं ना कहीं तो एक दूसरे को मिल ही जाना था। अब इस बात के बाद शिन तो उसे हग कर लेती है और दोनों का फोटोशूट होने लगता है। अब फोटोशूट करवाने के बाद शिन उसे कहने लगते हैं कि तुम्हें पता है सभी कह रहे थे कि हम एक दूसरे के लिए बने हैं, हम दोनों एक दूसरे के लिए परफेक्ट हैं, तो तुम किस तरह कह सकते थे कि अगर हम एक दूसरे को ना मिलते। अब यो तो शिन को किस करने लगता है और यहीं पर हमारे इस Drama की हैप्पी एंडिंग तो हो जाती है, पर हमें एक Drama का एक्स्ट्रा सीन भी दिखाया जाता है जिसमें यू और शिन घर पर आते हैं तो उन्हें कैट नहीं मिली होती, वो पूरे घर में कैट को ढूंढ रहे होते हैं। पर कैट को ढूंढते ढूंढते शिन को वही वाली रिंग जरूर मिल जाती है और कैट भी उन्हें मिल गई थी। अब शिन भी यू से पूछने लगती है कि ये रिंग तो मुझ पर काफी अच्छी लगेगी ना और ये काफी यूनिक भी है। तो यू उसे बताता है कि ये वही वाली रिंग है जो मैं तुम्हें पहले प्रपोज करना चाहता था, पर ये मुझसे गुम गई थी, इसीलिए मैंने सेम टू सेम ऐसी एक दूसरी रिंग बनवा ली जो अब तुम्हें मैंने दी है। ये सारी बातें सुनने के बाद शिन भी उसको बेड पर बिठाने के बाद उसको शादी के लिए प्रपोज करने लगती है। तो वो भी आगे से कहने लगता है कि डायरेक्टर इसके बाद तो आपने कुछ बताया नहीं। ये बात कहते हुए वो पर्दों को आगे से हटा देता जहाँ पर उसकी सारी टीम बैठी हुई थी जिन्होंने इस ड्रामे की शूटिंग साथ में करवाई थी। वो सभी लोग हंसने लगते हैं और कहने लगते हैं कि मिस्टर टैंग हाँ कर दो ना शादी के लिए। इस बात से तो शिन भी काफी हंस रहे होते हैं और यहीं पर हमारे इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। और मैं आप लोगों के लिए एक न्यू Chinese Drama कल इसी टाइम पर लेकर आ रही हूँ जिसका नेम डिरेलमेंट है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को वो Drama भी काफी अच्छा लगेगा और इस वीडियो को भी लाइक करना और comment भी जरूर करना आप लोगों को ये Drama कैसा लगा। और हाँ, मुझे इंस्टा पे भी जरूर फॉलो करना जिसका लिंक आपको comment सेक्शन में पिन हुआ मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। Okay, bye bye.